नमस्कार, मैं हूँ आपके साथ इश्तियाक अहमद और आप देख रहे हैं Aaryaa News बुलेटिन की शुरुआत करेंगे इस वक्त बड़ी और अहम खबर से, जहाँ पर यूपी में आज छठे चरण के लिए मतदान जारी है। और वहीं आपको बता दें कि यूपी में 10 जिलों की सत्तावन विधानसभा सीटों पर मतदान हो रहा है। वहीं CM Yogi आदित्यनाथ ने गोरखपुर पहुंचकर अपना मत डाला है और वहीं योगी आदित्यनाथ ने गोरखपुर के प्राथमिक विद्यालय गोरखनाथ कन्या नगर क्षेत्र में ये अपना वोट डाला था। और वहीं आपको बता दें कि योगी आदित्यनाथ ने सुबह सुबह ही अपना मतदान किया है और पहली बार विधानसभा चुनाव लड़ रहे मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के निर्वाचन क्षेत्र गोरखपुर पहुंचकर उन्होंने अपना मतदान किया। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहां पर लगातार यूपी में छठे चरण के लिए मतदान जारी है और इस बीच CM Yogi आदित्यनाथ ने गोरखपुर में पहुंचकर अपना मतदान डाला और वहीं गोरखपुर के प्राथमिक विद्यालय में CM Yogi आदित्यनाथ ने वोट डाला है। और वहीं आपको बता दें कि यूपी में लगातार मतदान जारी है और पोलिंग बूथ पर मतदाताओं की लंबी लंबी कतारें लगी हुई और इस बीच यूपी के मुखिया या यूपी के सीएम कहे योगी आदित्यनाथ, उन्होंने भी अपना मत दिया है। वहीं आपको बता दें कि CM Yogi ने गोरखपुर में वोट डाला है। और वहीं बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर लगातार आपको बता रहे हैं कि यूपी में लगातार चुनाव जारी और यूक्रेन को लेकर इस वक्त बड़ी खबर सामने आई है। यूक्रेन के खेरसन शहर पर रूसी सेना का कब्जा सुनने में आ रहा है। वहीं आपको बता दें जो जानकारी सामने आ रही है, पूरे यूक्रेन में हवाई हमले का अलर्ट भी जारी किया है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, यूक्रेन की राजधानी कीव में हमला जारी है और इसको लेकर यूक्रेन में हवाई हमले को लेकर अलर्ट जारी किया गया है और यूक्रेन को लोगों को घरों में रहने की सलाह दी गई है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने लोगों को घर में रहने की सलाह दी है। और वहीं आपको बता दें कि यूक्रेन के खेरसन शहर में लगातार हमले जारी है और इस बीच पूरे यूक्रेन में हवाई हमले का भी अलर्ट जारी कर दिया गया है। यूक्रेन के राष्ट्रपति ने यूक्रेन को लोगों को घरों में रहने की हिदायत दी और यूक्रेन की राजधानी कीव में हमला लगातार जारी है। और वहीं आपको बता दें कि यूक्रेन के राष्ट्रपति ने लोगों को घरों में रहने की सलाह दी है। इस वक्त की बड़ी और अहम खबर, जहाँ पर लगातार यूक्रेन के कई शहरों पर हमला जारी है और रूसी सेना का भी कब्जा की जानकारी सामने आ रही है। और वहीं बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहाँ पर यूपी विधानसभा चुनाव के छठे चरण के लिए 10 जिलों की सत्तावन विधानसभा सीटों पर आज मतदान हो रहा है और वहीं दो करोड़ चौदह लाख से ज्यादा मतदाता अपने मताधिकार का इस्तेमाल भी करेंगे। और वहीं छठे चरण की सत्तावन सीटों में 11 सीटें अनुसूचित जाति के लिए आरक्षित है और इस चरण में कुल दो दशमलव चौदह करोड़ से अधिक मतदाता हैं। और राज्य की 403 विधानसभा सीटों पर सात चरणों में प्रस्तावित विधानसभा चुनाव में अब तक पांच चरणों में दो सौ बानवे सीटों पर मतदान हो चुका है।
और आखिरी दो चरण में 3 मार्च और यानी कि आज और 7 मार्च को 111 सीटों पर मतदान होना अभी भी बाकी है। बढ़ेंगे अगली खबर की ओर, जहां पर रूस और यूक्रेन के बीच युद्ध अभी भीषण होता जा रहा है। और वहीं मंगलवार को रूस की सेना ने कीव के टीवी टावर को और यूक्रेन में यहूदी नरसंहार के मुख्य स्मारक समेत अन्य असैन्य स्थलों को निशाना बनाते हुए हमले किए। और वहीं टीवी टावर पर हमलों में 5 लोगों की मौत हो गई और वहीं 5 अन्य घायल हो गए हैं। और यूक्रेन की संसद ने टीवी टावर के आसपास धुएं के गुब्बार की एक तस्वीर भी पोस्ट की। और वहीं कीव के मेयर मिताली विश्लेषकों ने इस पर हमले का और होने की एक और वीडियो भी शेयर की और उन्होंने कहा कि हमले के कारण टावर में बिजली पहुंचा रहे एक सबस्टेशन और एक कंट्रोल रूम बर्बाद हो गया है। और यूक्रेन के राष्ट्रपति वोलोदिमीर जेलेंस्की ने कार्यालय के प्रमुख आंद्रे यरमाक ने Facebook पर कहा कि उस स्थान पर शक्तिशाली मिसाइल हमला किया जा रहा है जहां यार स्मारक है और बाबी यार में नाजियों ने सितंबर 1941 में 48 घंटे के अंदर करीब 33,000 यहूदियों की हत्या कर दी थी। और इस पर ट्वीट करते हुए यूक्रेन के राष्ट्रपति ने दुनिया से कहा कि 80 साल तक ऐसा दोबारा नहीं होगा, कहने का क्या फायदा हुआ। और अगर दुनिया बाबी यार स्मारक पर बम गिराने को लेकर चुप है तो 5 लोगों की मौत हो चुकी है और वहीं इतिहास खुद को दोहरा रहा है।